तो हमने क्या देखा था, material type, okay, then valuation class, then GL account, okay. तो इसमें हमने देखा था ROH, इसमें मल्टीपल हो सकते हैं 3001, oh सॉरी 3002, 3003 ऐसे हो सकते हैं। फिर इसको GL accounts होंगे समझो 3990040 एंड इसको मैं जस्ट स्लाइड करता हूँ, ठीक है, ये हो गया। अभी इसका मैंने बताया था कि क्या हो सकता है, स्टील, प्लास्टिक और ए और बी, ओके, मतलब अलग अलग, ये समझ गया वो कंसेप्ट। ये क्या है, रॉ मटेरियल, ओके, ये हो गया। अभी ना एक मैं डॉक्यूमेंट आज भेजता हूँ मैं हमने पहले एकदम शुरुआत में इसमें देखा था KDS document, खोलता हूँ मैं एक बार, स्क्रीन दिख रहा है ना, ओके। ये KDS document जो है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, मतलब फॉर your learning also, और दूसरा है कि एक प्रोजेक्ट के इम्प्लीमेंटेशन में इसका सबसे बड़ा रोल होता है, ओके। <clears throat> क्योंकि अभी देखो इसमें मैंने बताया था कि प्लांट, कंपनी कोड, डिस्क्रिप्शन, ये सब फाइनलाइज करके इसी के हिसाब से कॉन्फ़िगरेशन बनता है। अगर इसमें बाद में जाके लेटर ऑन चेंज करना बोला ना कोई कि प्लांट का नहीं नहीं कोड वो 1100 नहीं उसको 1300 कर दो यहाँ पे, नहीं तो इसको 1600 कर दो, तो it is impossible. क्योंकि मैंने जब MM कंसल्टेंट ये बना देता है, ओके, तो उसके बाद में क्या होता है, उसके बाद में हाँ MM कंसल्टेंट ये बना देता है, उसके बाद में क्या होता है कि कंसिडरिंग that plant बाकी कॉन्फ़िगरेशंस होते हैं, तो वो प्लांट को लेके 1100 नंबर को लेके मैं सारे कॉन्फ़िगरेशन में करूंगा, फाइनेंस टीम करेगी, हर मॉड्यूल वो 1100 लेके कॉन्फ़िगरेशन करना चालू कर देता है। और लेटर ऑन अगर कॉन्फ़िगरेशन खत्म होता है और ये लोग बोलते कि नहीं नहीं वहाँ पे हमें 1800 चाहिए, तो हमें पूरा कॉन्फ़िगरेशन पहले से करना पड़ता है।
ओके, ये मेजरली ऑर्ग स्ट्रक्चर में होता है। ओके, तो इसमें इसीलिए हम क्या करते हैं, KDS document बना के उसमें हम लोग <clears throat> सारा फिक्स करके इस पे साइन लेते हैं कस्टमर का कि हाँ बाबा you agree with this, ताकि वो बाद में चेंज ना करे। तो यहाँ पे देखो मास्टर डेटा मेंटेनेंस में ये मटेरियल टाइप में ना ये है, देखो जिसके सामने जेड है ना वो स्टैंडर्ड नहीं है, वो कस्टम है। ओके, और ये सब लिखा है VRP packing, operating, spare part, ये सब लिखा है, UNBW सारे लिखे हैं। ओके, तो ये डॉक्यूमेंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ, ये वाले स्टैंडर्ड है। अभी जहाँ पे ये जेड है ना वहां पे स्टैंडर्ड नहीं है, ये भी मतलब यही अगर जेड है तो ये भी जेड है, कस्टमाइज्ड है। ओके, लेकिन बाकी वाले सारे स्टैंडर्ड है। हाँ, सी SAP में अगर कुछ भी नया बना रहे हो तो हर कंसल्टेंट हर कंट्री में हर जगह पे ये चीज़ फॉलो करता है कि कुछ भी नया बना रहे हो, PO का PR का डॉक्यूमेंट टाइप हो, नहीं तो ये हो, पहले जेड लगाते हैं। ओके, because अभी समझो मैं ये करके चला गया, मैंने वो अभी मेरा प्रोजेक्ट में दूसरे प्रोजेक्ट पे आ गया, तो क्या होगा, Rohit will come into the picture support के लिए। ओके, तो रोहित को यही समझ में नहीं आएगा कि SAP ने कुछ नया निकाला है अगर उसमें जेड नहीं है। समझो यहाँ पे SCR1 में करता हूँ, तो रोहित क्या बोलेगा, यार ये SAP ने खुद ने दिया है या जेड है। तो रोहित को अंदर जाके देखना पड़ेगा वो जेड है क्या है, वो कुछ चीज़ें तो पता भी नहीं चलेगी जेड है नहीं है। फिर SAP के पास देखना पड़ेगा उन्होंने कुछ ये लॉन्च किया है क्या, मतलब फीचर दिया है या डॉक्यूमेंट टाइप दिया है, मटेरियल टाइप दिया है। तो that becomes a very big process वो छोटी छोटी चीज़ों के लिए। ओके, ये क्या है ना, इसलिए जेड हमेशा डालते हैं। ओके, अब ये मटेरियल टाइप्स हुए। अभी यहाँ पे आओ, यहाँ पे देखो वैल्यूएशन क्लास, तो वैल्यूएशन क्लास का मैंने कैसे बनाया, ये मटेरियल टाइप, ये डिस्क्रिप्शन मटेरियल टाइप का, ये वैल्यूएशन क्लास और ये वैल्यूएशन क्लास का डिस्क्रिप्शन। ओके, अभी ROH में देखो M1 M2 और ROH other raw material, ये मैंने चेंज किया है पुराने, मतलब मेरे एक डॉक्यूमेंट से मैंने सब ये करके दिया है। तो यहाँ पे देखो ये अलग अलग वैल्यूएशन क्लास है, जैसे मैंने बताया स्टील या then plastic, metal, ऐसे कुछ भी ले लो इसमें। ये मैंने लास्ट टाइम बताया कि they want different financial statements, इसलिए उन्होंने वो अलग अलग वैल्यूएशन क्लास मांगते। And when there are different valuation classes उनके लिए एनालिसिस बहुत ईजी होता है, because finance is more of कि डेटा निकालो, उसका एनालाइज करो, तो उनको जितना बाइफर्गेशन चाहिए उतना अगर रेडीली हाथ में है तो वो चीज वो लोग फटाफट एनालिसिस करके उनका काम कंप्लीट कर सकते हैं। ओके, तो हाल में देखो सेमी फिनिश गुड्स में ये भी आपको दो है यहाँ पे, तो ये मल्टीपल बना सकते हो। दो मतलब मैंने बनाए थे पिछले प्रोजेक्ट में या उस मतलब जो भी प्रोजेक्ट में नहीं किया था, लेकिन इसमें 4 5 8 भी हो सकते हैं। ओके, तो ये तो समझ गए। अभी जीएल अकाउंट जो होता है ना, इसके साथ में इसको जो वैल्यूएशन क्लास को असाइन करते हैं वो हम लोग नहीं करते, वो काम है फाइनेंस टीम का। हम क्या करते हैं, ये सेम शीट ऐसे सेम एक फॉर्मेट बना के हम फाइनेंस टीम को दे देते कि देखो फाइनेंस कंसल्टेंट को, FICO consultant को हम क्या बताते उसको, देख भाई ये मैंने बात किया कस्टमर से, तो कस्टमर ने इतने वैल्यूएशन क्लास बोले, अभी इसके लिए जो जीएल लगेंगे वो आप ले लो कस्टमर से। Okay, and then he will configure the GL against this valuation class, वो उसका ही काम है। तो वो कहाँ पे करते हैं वो भी हम देखेंगे। ओके, तो ये हो गया मटेरियल टाइप, ये वैल्यूएशन क्लास। नॉर्मली ऐसे फॉर्मेट में हम लोग बनाते हैं उसको। अभी <coughs> हमें क्या देखना है, यही फॉर्मेट में हम इसका configuration, not this format but ये कॉन्फ़िगरेशन कैसे करेंगे material type to valuation class, वो हम देखेंगे। तो अभी आ जाओ SPRO, ठीक है, फिर ये SAP reference IMG। अगर अभी समझो ये मैं दिखा रहा हूँ and now obviously will not remember, ये तो लाइक कुछ 4 5 8 बार करोगे तो याद रहेगा, लेकिन what you can do is you can go on Google, okay, और ऐसे डाल दो कि SAP SPRO path for valuation type configuration in SAP। ठीक है, देखो material type valuation class SPRO, तो यहाँ पे जाओगे तो यहाँ पे देखो वो दे देगा। ओके, अभी इसमें भी ऐसे होता है SAP की साइड पे, ये क्वेश्चन है, ये किसी ने तो पूछा था, अगर ऐसे ग्रीन इसमें है तो this is the correct answer. Okay, ऐसे होता है, समझे? तो you can refer this. अभी इसके सामने इसके नीचे देखो ये भी किया है, लेकिन इसमें शायद कुछ गलत होगा, क्या होगा, नहीं तो ही this was the first correct answer, तो इसको करेक्ट दिखा रहे हैं अभी वो। ओके, ऐसे देख सकते हो, यहाँ पे सर्च कर सकते हो। अभी आते हैं यहाँ पे, चलो तो अभी क्या है ना, यूजुअली यहाँ पे आने के बाद में हमारा कॉन्फ़िगरेशन कहाँ पे रहता है, तो एक है लॉजिस्टिक जनरल में यहाँ पे, और दूसरा सबसे मेन है मटेरियल्स मैनेजमेंट में। ओके, तो ये दो चीज़ों में ही खेलना है लगभग। तो अभी मटेरियल्स मैनेजमेंट जाते हैं। अभी मटेरियल्स मैनेजमेंट भी देखोगे तो ये बहुत क्लियरली मेंशन्ड है क्या क्या है, ये इन्वेंट्री के लिए, ये परचेसिंग के लिए, ये छोड़ दो, ये सर्विस के लिए है, ये इनवॉइस वेरिफिकेशन के लिए, तो यहाँ पे लिखा है। ओके, तो you have to understand कि मैं जो कर रहा हूँ वो क्या है। अभी हम लोग अभी क्या कर रहे हैं, तो वैल्यूएशन के रिगार्डिंग कुछ काम कर रहे हैं। ओके, तो मैं इसके अंदर गया। अभी यहाँ पे अकाउंट डिटर्मिनेशन है, इसके अंदर मैं आया अकाउंट डिटर्मिनेशन में, अकाउंट डिटर्मिनेशन विदाउट विजार्ड, इसके अंदर मेरा है ग्रुप टुगेदर, हाँ डिफाइन वैल्यूएशन क्लास। ओके, मैं बोलूँगा कि इतना जल्दी भी फटाफट मिलना थोड़ा मतलब दिमाग में बैठना इसका थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसको दिमाग में नहीं बैठता तो भी नहीं, नो प्रॉब्लम, because आपको कोई ऐसे नहीं बोलने वाला कि why you are googling. Okay, इतने सारे पाथ है, इतनी सारी चीज़ें इसमें, you can't remember everything. मैं भी कुछ चीज़ें ढूंढता हूँ, because see configuration is a part के आप रोज़ नहीं करते हो, एक क्लाइंट के पास जब कर रहे हो तो एक बार करके बस बात खत्म हो गई, तो maybe you will do the same configuration after 1 year now. Okay, तो एक साल किसी को सारी चीज़ें याद नहीं रहेंगी। हाँ, 2-3 साल कंटिन्यू किया या अभी आप भी अभी प्रैक्टिस करोगे तो प्रैक्टिस में 4-5 बार गया तो वो लगभग 2-3 साल, 2 साल, 1.5 से 2 साल याद रह जाता है कुछ कुछ चीज़ें। ठीक है, अभी यहाँ पे आए मैं डिफाइन वैल्यूएशन क्लास। हाँ, इसमें क्या होता है ना, ये पहला वाला दिख रहा है, ये this is your help. अगर आपको जानना है कि ये है क्या, क्योंकि अंदर जाके तो देखो यहाँ पे कुछ नहीं पता चलेगा, मतलब nothing in words it is written. यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये असिस्टेंस है, तो यहाँ पे पूरा इंफॉर्मेशन है एग्जाम्पल्स के साथ में कि ये क्या है। ओके, तो बहुत बार ऐसे होगा न, या तो मतलब what happened with me is कि मैंने एक डब्ल्यू मॉड्यूल है वो खुद से करने के लिए ले लिया एक प्रोजेक्ट में। ओके, तो खुद से मतलब प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट थी, तो बहुत सारी चीज़ें मुझे नहीं पता थी और गाइडेंस के लिए भी कोई नहीं था। तो मैं क्या करता था, ये हेल्प में जाके देखता था कि एक्चुअल इसका यूज़ क्या है ये पर्टिकुलर आइटम का। ओके, तो मैं ये बता रहा हूँ क्योंकि you have to be self learning हर चीज़ में। आगे जाके बहुत सारी चीज़ें कस्टमर कुछ डिमांड करेगा तो you should know how to check, how to find. Okay, ठीक है, यहाँ तक हो गया। <clears throat> अभी क्या है ना, अभी हमें देखना है कि चलो ये वाले मेरे, ओके, ROH है और ये है, तो हमने कुछ बनाया था HROH ना, ओके, तो मैं आया यहाँ पे, ओके, वैल्यूएशन क्लास में, तो I finalise कि मुझे वैल्यूएशन क्लास क्या बनाने है। वैल्यूएशन क्लास बनाने के लिए मुझे क्या करना है, तो एक मिनट, ठीक है, एक यहाँ पे क्या ना अकाउंट कैटेगरी रेफरेंस करके आता है। ओके, मैं बताता हूँ उसका कैसे है। अकाउंट कैटेगरी रेफरेंस का क्या काम है ना, ये दोनों को लिंक करने का काम है उसका। ये जीएल अकाउंट नहीं यार, सॉरी, <clears throat> इन दोनों को, तो ये जो है ये वाला material type and valuation class को लिंक करने का काम करता है अकाउंट रेफरेंस कैटेगरी। ये ना, ये वाला क्वेश्चन लगभग मतलब बहुत सारे इंटरव्यूअर पूछते हैं। वो पूछेंगे कि like can you please explain me about valuation type. Okay, तो वैल्यूएशन टाइप के बारे में अगर वो पूछ रहा है तो what he is expecting कि आपको, he will expect कि आप ये बताना है कि वैल्यूएशन टाइप कैसे एक्ट करता है। तो you have to tell कि मटेरियल टाइप होता है, एक मटेरियल टाइप को मल्टीपल वैल्यूएशन क्लास असाइंड होते हैं या कॉन्फ़िगर्ड होते हैं with the use of account reference category, account category reference. तो ये कुछ भी नहीं होता। ओके, ये क्या होता है मालूम है? ये यहाँ पे 4 डिजिट का नंबर होता है, ये सॉरी ये डाल दिया, ये। अभी यहाँ पे क्या हुआ, मैंने रॉ मटेरियल को HROH को, ये मीडिएटर है, HROH को मैं क्या करता हूँ, एक जगह पे HROH को 0001 असाइन कर देता हूँ और फिर ये 0001 में हर वैल्यूएशन क्लास को असाइन करता हूँ। मतलब क्या हुआ, 0001 इनका मीडिएटर हुआ, इसको भी असाइन किया और इन तीनों को, चारों को भी असाइन किया, तो इसके सामने ये चार दिखाना चालू कर देगा कॉन्फ़िगरेशन में। ओके, मैं बताता हूँ। अभी ये अकाउंट कैटेगरी रेफरेंस है जो मीडिएटर है वो वाला। अभी देखो ये तो खुद भी बना सकते हो। ओके, यहाँ पे न्यू में जाओ, अभी यहाँ पे कुछ ये तो कुछ ज़्यादा ही बना दिए इन्होंने, इतने कभी होते नहीं है। ये हार्डली 10 होते हैं, यहाँ पे 10 होते हैं, यहाँ तक ही होता है, इसके आगे कुछ भी नहीं होता है। ज़रूरत पड़ी तो हम बनाते हैं, ओके, वो भी बहुत मुश्किल से पड़ती है, स्टैंडर्ड से ही काम हो जाता है। 01 0001 से 10 तक, 0010 तक, this is standard, SAP ने खुद ने दिया है। ओके, ये हटा दो, ब्लैंक वाले की कोई ज़रूरत नहीं होती इसमें। तो <clears throat> अभी क्या है, यहाँ पे समझो मैं क्या करता हूँ, H001 करता हूँ रॉ मटेरियल। ओके, अभी मैं इसको सेव करता हूँ। ये एक चीज़ है, रिक्वेस्ट होता है, I will explain you later on. इसको मैंने सेव किया, बैक, अभी ये दिखा रहा है वही स्क्रीन पे। मैं अगर बैक आता हूँ तो यहाँ पे अगर जाओगे तो H001 ये अगर डालोगे तो देखो रॉ मटेरियल आ गया, ठीक है। अभी क्या है, अभी ये मेरा वैल्यूएशन क्लास है, तो अभी मैं क्या करूँगा, मेरा वैल्यूएशन क्लास बना लूँगा। अभी यहाँ पे देखो 3000 तो बनाने नहीं देगा। ओके, तो हम लोग क्या करेंगे, ठीक है, वैल्यूएशन क्लास यूजुअली नंबर्स में ही होता है। ओके, कोई भी अल्फा न्यूमेरिक वैल्यूएशन क्लास नहीं बनाता है, और वो भी कुछ चीज़ें लाइक 3000, 3001 ये SAP ने स्टैंडर्ड दिए, तो यूजुअली लोग वैसे ही यूज़ करते हैं, तो इसको न्यूमेरिक ही रखना है। बट because अभी नंबर्स मिलेंगे नहीं, इसलिए मैं H पहले डाल देता हूँ। हाँ, इसको Z नहीं लगाते, पहले लगा भी सकते लेकिन यूजुअली नहीं लगा रहे लोग। ओके, तो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको 301 या 300 कर देता हूँ, पहला वैल्यूएशन क्लास। अब ये रेफरेंस कैटेगरी है ना, यहाँ पे अगर जाओगे तो यहाँ पे मैं क्या डालूंगा, यहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। ओके, यहाँ पे करना है सर्च H001, ये मिला रॉ मटेरियल मेरा वाला, तो ये मैं यहाँ पे डालूंगा। अभी देखो ये वैल्यूएशन क्लास को ये अकाउंट कैटेगरी रेफरेंस में असाइन कर रहा हूँ, एंटर दबा दिया। ओके, अभी वैल्यूएशन क्लास का डिस्क्रिप्शन क्या है, रॉ मटेरियल हो गया, नहीं सॉरी स्टील। Okay steel. अभी मैं क्या करूँगा, और एक बनाऊंगा, मेरे 3 आइटम है तो 3 आइटम के लिए मैं अलग अलग। अभी यहाँ पे क्या करूँगा, वही है ना, वही मटेरियल टाइप के लिए मैं बना रहा हूँ। ये मेरा मैपिंग कहाँ पे, यहाँ पे मैंने कर लिया मैपिंग कि इसके लिए 4 वैल्यूएशन टाइप होंगे और इसके लिए अकाउंट कैटेगरी रेफरेंस मैंने बना लिया है, सॉरी ये वाला। ओके, ये हर बार बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती, मैं बना के दिखा रहा हूँ।
लेकिन ये सिस्टम अभी बहुत लोग कॉम्प्लेक्स कर देते हैं। यूजुअली यहाँ पे 0001 है वही यूज़ कर लेते हैं हम लोग। ओके, तो ये हो गया। अभी यहाँ पे क्या प्लास्टिक मटेरियल मैं खरीदता हूँ, फिर मैं H302, okay H001, यहाँ पे क्या फैब्रिक ऐसे लिख दे रहा हूँ मैं, इसको एंटर करता हूँ, ये देखो ये आ गया। यहाँ का ये इसका है अकाउंट कैटेगरी रेफरेंस का डिस्क्रिप्शन, और ये मैंने डाले, ठीक है। अभी इसको सेव करूँगा मैं और ये सेव हो गया, ठीक है। I will go back. अभी अगर मैं यहाँ पे देखता हूँ H001 तो मुझे वो मिल जाएगा, नहीं H ये था, हाँ 300, ये वाले मिल जाएंगे मुझे। ये वैल्यूएशन क्लास यहाँ पे देखोगे पोजीशन में तो ये वैल्यूएशन क्लास का सर्च है, ठीक है। यहाँ तक समझ में आ गया लिंकिंग वाला पार्ट? ओके, अभी आगे का खत्म करते फिर से एक बार पूछूंगा मैं। अभी देखो यहाँ पे क्या है अकाउंट कैटेगरी रेफरेंस, यहाँ पे क्या है वैल्यूएशन क्लास, अभी यहाँ पे क्या है material type account category reference, मतलब मटेरियल टाइप और अकाउंट कैटेगरी रेफरेंस का लिंकेज करना है। ओके, अभी हमने क्या किया, ये पार्ट कर लिया ये वाला। ओके, अभी थर्ड ऑप्शन में जाके हम क्या करेंगे, बचा हुआ एक पार्ट करेंगे। क्या करेंगे वो, यहाँ पे जाएंगे HROH। अभी हमने क्या किया था, ROH को कॉपी करके लिया था हमने, राइट, इसलिए वो कॉपी करते वक्त उसने ये ROH वाला ला के दिया हमें, ये चेंज करके हम 0001। ओके, मैंने तो अभी याद है इसलिए मतलब we are doing now तो डाल दिया, but you can go here and find also. यहाँ पे <clears throat> इसको ये किया, यहाँ पे डिस्क्रिप्शन चेंज हो गया, ये मैंने सेव कर दिया। <clears throat> Okay, ये मैंने सेव कर दिया। ओके, अभी क्या हुआ, अभी मैंने ये वाला पार्ट खत्म किया, इसका और इसका लिंकेज किया, ये तो 1:1 होगा। ओके, because material type एक ही है, यहाँ पे ये इसके सामने दिख रहा है इतना, इसलिए कंफ्यूज मत होना, इसके सामने 1:1 का ही होगा, ठीक है। अभी इसका इफेक्ट कहाँ पे आता है, /OMM01। Okay, यहाँ पे मैं यहाँ पे ये सिलेक्ट करता हूँ, कहाँ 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 कहाँ, वेयर is it, M कहाँ गया, नीचे गया, हाँ ये M select किया। यहाँ पे मैं क्या करूँगा, HROH, HROH, ये अपना वाला है, ठीक है। एंटर किया। अभी क्या वाला नंबर, इसको हमने ये किया था, एक्सटर्नल डाला था एंड में, तो ठीक है, आ गया, एक्सटर्नल में डाल दिया। ये दोनों सिलेक्ट करके मैं सिर्फ अकाउंटिंग सिलेक्ट करता हूँ because I want to show you the valuation class. <clears throat> Description कुछ डाल दिया, ये लास्ट टाइम का ओ ये डाल दिया। ये क्या है इसमें, ये मैंडेटरी है सारे, तो इसको we have to enter, इसके सिवा आगे नहीं जा पाएंगे। सेव the material first, नहीं, हाँ अभी, हाँ वैल्यूएशन क्लास is mandatory. अगर यहाँ पे जाओगे it will ask you for plant, ये डाल दिया मैंने। अभी देखो यहाँ पे वो दिखा नहीं रहा, ओके मैंडेटरी, लेकिन without this you can not save the material. बताता हूँ, हमने कल किया था, it was not allowing us, ठीक है। अभी यहाँ पे देखो क्या आएगा, यह आया H300 steel plastic fabric, okay. हाँ, तो ये मटेरियल टाइप का असाइनमेंट वैल्यूएशन क्लास के साथ में। तो अभी क्वेश्चन आएगा इंटरव्यू में, या तो पूछेंगे please can you let us know more details about valuation class, ऐसे एक रहेगा। दूसरा रहेगा what is the relation between, अगर you cannot answer, अगर मैंने जो पहले बताया उसको आंसर नहीं कर पाए तो इंटरव्यूअर थोड़ा सा इरिटेट होगा, कि इसको इरिटेट नहीं होगा लेकिन इसको मालूम नहीं शायद, ये उसके दिमाग में आएगा। फिर वो क्या पूछेगा, okay I mean to ask कि मटेरियल टाइप और वैल्यूएशन क्लास का कैसे रिलेशन है बताइए, ये पूछेगा। अब यहाँ पे भी अगर नहीं बता पाए ना तो your interview is closed, चाहे बाकी आंसर दे दो but your interview is closed, okay, your मतलब आपका नहीं हो गया है, okay, because valuation class. हाँ, तो ये क्वेश्चन आने की प्रोबेबिलिटी 60% है इंटरव्यू में, okay. What experience you are showing, अगर एक साल मैं तो बोलूंगा 80% आता ही है क्वेश्चन मटेरियल टाइप के ऊपर आता ही है क्वेश्चन। तो इसको <clears throat> practice करो कि कैसे बताना है, ओके। तो कुछ नहीं, material type are linked, material type are configured with valuation type with referring in between with account reference category, account category reference, okay.
Then the relation between material type and valuation class is 1 is to many, मतलब ये 1 है, ये many है, 1 is to many. Okay, but to get this accommodated in system, SAP is designed in such way that material type to account category reference 1 is to 1 configuration is done. Okay, and then account category reference to valuation class 1 is to multiple, not 1 is to multiple, क्योंकि ये जो है H001 ये एक ही रहेगा, लेकिन आपकी इसकी वैल्यूज चेंज होगी, तो 1 is to multiple is done. Okay, इतना बोलना है। इसको अगर प्रैक्टिस करोगे तो बिना अटके हुए बोलोगे इंटरव्यू में, प्रैक्टिस नहीं करोगे तो याद करके बोलोगे तो उसको समझ में आ जाएगा। ओके, ठीक है, <clears throat> यहाँ तक क्लियर है क्या? क्रिस्टल क्लियर इंटरव्यू क्वेश्चन है ये। <clears throat> ठीक है, ये हो गया। अगर मैं यहाँ पे वैल्यूएशन क्लास नहीं डालता और सेव करता हूँ तो देखो एंटर वैल्यूएशन क्लास, इसलिए मुझे डालना ही पड़ेगा कुछ ना कुछ। तो अभी मैं यहाँ पे वैल्यूएशन क्लास डाल दिया। ओके, <clears throat> ठीक है, ये सेव हो गया। अभी क्या करना पड़ता है, इसका इमीडिएट अगला स्टेप है OBYC। OBYC करके एक ट्रांजैक्शन है। ये ट्रांजैक्शन में क्या करते हैं, फाइनेंस टीम करती है, बट इंटरव्यू में या लोग एक्सपेक्ट करते हैं हमें सब मालूम होना चाहिए। ये वैल्यूएशन क्लास और ये जीएल अकाउंट का जो असाइनमेंट है वो यहाँ पे किया जाता है। ओके, तो <clears throat> basically अभी ये असाइनमेंट कहाँ पे, ये अलग अलग ट्रांजैक्शन है। ओके, इसके ऊपर थोड़ा डिटेल आएंगे हम बाद में, because अभी आएंगे तो पहले हमने जो अकाउंटिंग डॉक्यूमेंट्स है उसमें देखा है ये सब। BSX का की एक आता है, WRX का एक की आता है, ये दो की तो आपको you must be knowing now. अभी जिसको ऐसे लग रहा है ये क्या है, ये कब हुआ, तो वो उसकी खतरे की घंटी है उसकी, अभी काम चालू करो प्रैक्टिस। ये WRX है। ओके, तो WRX में मैं चार्ट ऑफ अकाउंट डालूंगा। अभी इसकी कोई गारंटी नहीं कौन सा है, लेकिन चलो नहीं है ये, चलो <clears throat> ये वाला देखते हैं।
ये देखो <clears throat> इसका असाइनमेंट कैसे होता है। ये वैल्यूएशन क्लास डालते हैं और यहाँ पे जीएल अकाउंट डालते हैं। Okay, this is a type of <clears throat> क्या कॉन्फ़िगरेशन जो OBYC में होता है। ओके, अभी ये WRX के लिए हुआ है। जब GR post होता है तो GR में जो अकाउंटिंग डॉक्यूमेंट जनरेट होता है उसमें जो WRX की होता है वो की में वो चेक करेगा कि मटेरियल जिसके लिए वो पोस्टिंग कर रहा है उसका वैल्यूएशन क्लास क्या है, उसके हिसाब से वो WRX की का GL यहाँ से उठाएगा। इस पे मैं फिर से एक बार लेके आऊँगा। जब अभी हम क्या करेंगे इंपोर्ट के टाइम पे जब GR post करेंगे ना, तो GR का मैं वो WRX फिर से दिखाऊंगा, फिर यहाँ पे आऊँगा दिखाऊंगा, ये देखो कैसे हुआ, मटेरियल का वैल्यूएशन क्लास क्या है, वो सब बताऊंगा मैं। Okay, but you keep in mind कि यहाँ पे वो लिंकेज होता है। अभी तो हम इस पे फोकस करें कि इसका और इसका लिंकेज कैसे और इसका और इसका लिंकेज कैसे। ओके ठीक है, अभी हम क्या करते हैं, now we will start for import. Okay, import का थियरी पार्ट आज करेंगे because may be उसमें टाइम लग जाएगा अच्छा खासा, और <clears throat> then we will start the tomorrow, day after tomorrow we will start our practical, SAP practical. Okay, अभी इंपोर्ट, अरे यहाँ पे इंपोर्ट का है ना अपने पास, what is import basically. Okay, अभी मैं पहले बताता हूँ, मैं अभी क्वेश्चन नहीं पूछ रहा हूँ कि बताओ मुझे इंपोर्ट क्या है, वो मैं बाद में करूँगा, सारे क्वेश्चन पूछूंगा एक टाइम, मतलब थोड़ा आने के बाद। लेकिन what is import? <clears throat> तो import is anything you are buying from abroad other than our country. Okay, और जो भी अपनी कंट्री में कर रहे हो वो डोमेस्टिक, उसका साइकिल you know जो अभी तक परफॉर्म किया, that is very straight forward simple, उसमें कुछ नहीं, सिर्फ टैक्स वाला सब्जेक्ट है और बाकी कुछ भी नहीं है उसमें। ओके, <clears throat> अभी इंपोर्ट में हम पूरा साइकिल एक बार करने वाले हैं। तो इंपोर्ट में क्या होता है ना, इंपोर्ट में आप क्या कर रहे हो कि you are buying something from outside the country.
तो इसमें ट्रांजैक्शन में एक चीज का डिफरेंस आता है, डिफरेंस मतलब एक ट्रांजैक्शन ऐड हो जाता है। ओके, हमारे रूटीन ट्रांजैक्शंस क्या है, तो ME21N, okay, ये ME51N पकड़ना है पकड़ो, मत पकड़ो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन mandatory because this is not a mandatory transaction PR वाला। ओके, अभी PO वाला तो मैंडेटरी, कुछ भी प्रोक्योर करना है तो। उसके बाद में क्या होता है, MIGO which is GRN। Okay, ये टर्म समझ में आ रहे नहीं आ रहे तो पूछो। MIRO, MIRO invoice verification. Okay, तो ये हो गए चार चीजें। तो अभी तक हमने देखा इतना होता है, उसके सारे हमने ये देखे कि कैसे कैसे करते हैं वो देख लिया। अभी क्या होता है, ये हो गया डोमेस्टिक। डोमेस्टिक बोलो या यूजुअली डोमेस्टिक में इतने ट्रांजैक्शन होते हैं, इससे ज्यादा नहीं होते। अभी <clears throat> import का भी साइकिल समझते पहले। इंपोर्ट का साइकिल क्या है, देखो मैंने पीओ निकाला, मैंने क्या किया, पीओ निकाल के मेरे वेंडर को भेज दिया। वो RFQ, quotation, selection वो सबका सेम है, किसी का अलग नहीं है। ओके, इसलिए मैं अभी PR, quotation, contract इसके ऊपर बात नहीं करूंगा because that is same. <clears throat> अभी इंपोर्ट में क्या होता है कि पहले तो पीओ निकालोगे और जो भी वेंडर है उसको दे दोगे। ओके, उसके बाद में वो वेंडर क्या करेगा, वो वेंडर आपको मटेरियल वहां से भेजेगा। अभी भेजने के बाद में उसके यहाँ पे लोकल फ्रेट, फिर sea freight. Okay, sea freight होगा नहीं तो एयर फ्रेट होगा। अगर बाय एयर आ रहा है तो, बाय शिप आ रहा है तो शिप का फ्रेट लगेगा सी का। और उसके बाद में हमारे यहाँ पे आने के बाद में हमारा लोकल फ्रेट अपने कंपनी तो आने के लिए, तो <clears throat> ये तीन फ्रेट हो सकते हैं उसमें। ओके, अभी हमने लास्ट टाइम डिस्कस किया था इनको टर्म्स में कि ये फ्रेट्स इनको टर्म के ऊपर होता है कि इसकी कॉस्ट कौन बेयर करेगा। जब इसकी कॉस्ट वेंडर बेयर कर रहा है तो we don't have to worry, अपने यहाँ तक पहुंच जाता है वो। लेकिन जब इसकी कॉस्ट हम बेयर कर रहे हैं तो we have to pay for all the freights, तो उसकी कंडीशन टाइप्स आएंगी हमारी कंडीशंस में। ठीक, ये हो गया। इसके अलावा ये हमने एक दो बार डिस्कस कर लिया। इसके अलावा सबसे इम्पोर्टेंट चीज क्या होता है, जब वो मेरे पोर्ट पे आता है तब एक इम्पोर्टेंट चीज होती है, क्या होती है, तो I have to pay the customs for that material. Okay, अभी गवर्नमेंट का या कस्टम्स का क्या होता है ना कि you have to first pay them, then they will release the material.
तो आपको उनको पेमेंट करना है, फिर मटेरियल वहां से उठा के लेके आना है। ओके, अभी देखो <clears throat> हमारे साइकिल में क्या है, पीओ है, फिर डायरेक्ट जीआर है। अभी पेमेंट कैसे करूंगा मैं? सिस्टम में भी पेमेंट करना है, जाके फिजिकली दे दिया ऐसे नहीं चलेगा, सिस्टम से ही पेमेंट होगा। सिस्टम में वो ट्रांजैक्शन होगा, फाइनेंस टीम को पता चलेगा ये मुझे पेमेंट करना है और होगा। ओके, तो <clears throat> PO निकालने के बाद में <clears throat> इसी को मॉडिफाई करता हूँ। पीओ निकालने के बाद में जब मेरे पोर्ट पे मेरा मटेरियल आता है तब मैं एक ट्रांजैक्शन करता हूँ MIR। Okay, तो ये जो ट्रांजैक्शन मैं करता हूँ ये इनवॉइस वेरिफिकेशन ये करता हूँ कस्टम वेंडर के लिए। कस्टम वेंडर कौन है? मेरा इंडियन गवर्नमेंट। ओके, अभी इसमें ना, अभी तक हमने डोमेस्टिक में क्या एक ही वेंडर होता है जिससे हम मटेरियल ले रहे हैं, यहाँ पे वैसे नहीं होता, जिससे मटेरियल ले रहे हो वो सप्लायर हो गया। ओके, ये हटा देता हूँ, वो सप्लायर हो गया। अभी इसमें कितने वेंडर आ सकते बताता हूँ। वेंडर 1 V1, या तो इसको क्या करो 90009 मत ले यार, 61001 ऐसे कर दिया मैंने। ये है इंपोर्ट मतलब सप्लायर, ओके, इंटरनेशनल सप्लायर। फिर मेरा आता है 610002, ये जस्ट एग्जांपल ले रहा हूँ, सीक्वेंस में नहीं होगा ये। कस्टम वेंडर, उसका क्या होता है <clears throat> Indian government या इंडियन कस्टम डिपार्टमेंट, ठीक है। ये दो वेंडर हो गए, और भी आएंगे कुछ, ओके, उसके बारे में बाद में बात करते हैं। अभी ये इनवॉइस वेरिफिकेशन के लिए मैं सिलेक्ट करूंगा मेरा कस्टम वेंडर, और उसको जो भी मेरा इनवॉइस, जो भी मेरा कस्टम का पेमेंट होगा उसके लिए मैं पीओ के बाद में जब मेरा मटेरियल पोर्ट पे आता हूँ मैं MIRO करूंगा और मैं कस्टम का पेमेंट कर दूंगा। ओके, अब क्या हो गया, मेरा मटेरियल वहां से निकला। अभी निकलने के बाद में मेरे प्रीमाइसेस में आ गया, मैंने GRN कर लिया, GRN कर लिया। फिर उसके बाद में मैं फिर से इनवॉइस वेरिफिकेशन करता हूँ सप्लायर को, सप्लायर गुड सप्लायर जिसने मुझे मटेरियल दिया उसको, ठीक है। तो <clears throat> इसमें अभी क्या हो सकता है, अभी प्राइसिंग देखते हैं अपन। ओके, इसमें और एक चीज हो सकती है कि मेरा एक वेंडर और बढ़ सकता है, 61003 लेता हूं मैं, 0003, वो है फ्रेट वेंडर। फ्रेट वेंडर में क्या होता है, <clears throat> freight vendor एक होता है सी, ओके, और 6100 सॉरी 0004 ये होता है लोकल। ओके, अभी <clears throat> सी मतलब इंटरनेशनल समझ लो इसको, वहाँ का पूरा। ओके, उसके पोर्ट से मेरे पोर्ट तक। अभी इसमें ऐसे भी हो सकता है कि एक ही वेंडर बोल रहा है मैं वहाँ से आपके फैक्ट्री तक लाके दूंगा, लीव that, वो तो बहुत सारे सिनेरियोज बनेंगे वैसे। लेकिन अभी इसमें कितने हो गए, 4 वेंडर, तो मुझे कितने लोगों को पेमेंट करना है, 4 लोगों को करना है ऑब्वियसली। अभी पहले को क्या करना है, गुड्स, मैंने क्या किया 100 क्वांटिटी खरीदा <clears throat> QTY, तो इसको मुझे प्राइस वैल्यू या पेमेंट इसको कितना करना है मुझे, समझो 10,000। ओके, अभी <clears throat> custom वालों का क्या होता है ना, हर कमोडिटी पे उनका अलग रेट ऑफ इंटरेस्ट होता है। तो समझो इस पे 10 है, यूजुअली 10 होता है, लेकिन I don't know अभी उसमें कुछ ज़्यादा कम है तो ओके 10 है, तो इसका कितना वैल्यू हुआ अपना 10% मतलब 1000 रुपये मुझे कस्टम वाले को देना है। फिर क्या है, फ्रेट सी, अभी वो सी वाला जो है ना वो थोड़ी इसके ऊपर कुछ परसेंटेज वगैरह नहीं, उसका होगा कि भाई आपका कितना किलो है या उसका साइज क्या है आपके टोटल इसका मेरे शिप में बैठने पर, वो उसका कैलकुलेशन कुछ रहेगा। तो वो क्या बोलेगा, 100 क्वांटिटी या whatever is the quantity, quantity छोड़ दो, मेरा 500 या 1100 मेरा <clears throat> सी फ्रेट है। लोकल फ्रेट वाला बोलता है 500 रुपये मेरा फ्रेट है। ओके, अभी मुझे क्या करना है, ये सारे लोगों को पेमेंट्स करने हैं। ओके, तो मैंने एक पेमेंट यहाँ पे कर दिया, कौन सा वाला, ये वाला, ठीक है, इसको मैं ग्रीन कर देता हूँ, सॉरी ग्रीन ये नहीं होता, ये होता है। <clears throat> दूसरा मैंने क्या किया, जब GRN हो गया उसके बाद में मैंने सप्लायर का पेमेंट कर दिया। ओके, अब ये दो लोग बचे ना, तो इनके लिए मुझे क्या करना पड़ता है, फिर से MIRO invoice verification, okay, for freight vendor C, ये करना पड़ेगा। और जितने वेंडर इन्वॉल्व होंगे उतने बार मुझे MIRO करना पड़ता है। ओके, तो ये मुझे करना पड़ेगा। तो you are getting कि इसमें एक चीज़ बड़ी कि GRN जो मेरा हुआ ना MIGO, तो MIGO के पहले मैंने एक MIRO किया, <clears throat> एक पेमेंट किया, और इसके बाद में मैंने जितने भी बचे हुए वेंडर है उनका अलग से पेमेंट कर दिया। Okay, <clears throat> any doubt clear?
हम्म। ये यूजुअल वाली बात हुई। हम लोग जो खरीदते हैं ना, हम कस्टमर है, एंड यूजर है, ओके। और हम क्या खरीदते हैं, कुछ तो एक छोटा प्रोडक्ट खरीदेंगे चाइना से, या 10 प्रोडक्ट खरीदेंगे। तो <clears throat> China या किसी भी कंट्री ने क्या किया है कि बिजनेस बढ़ाने के लिए वो उनके यहाँ पे एक शिपिंग वाला है, तो उसको बोलते भाई तेरा चार्ज क्या है, तो वो उसके साथ फिक्स है, तो वो प्राइस इंक्लूड करके, नहीं तो शिपिंग चार्जेस एडिशनल ऐसा बता के हमें शिप करते। तो we pay for it actually, but we pay to that particular मतलब वेंडर। तो वो वेंडर हमारे लिए शिपिंग वाले को पे करता है। अभी हमने ये इमेज एक बार देखा था। <clears throat> Okay, ये अच्छा वाला इमेज कहाँ गया? <clears throat> ये वाला थोड़ा अच्छा है, ये वाला अच्छा है, हाँ ये वाला अच्छा है, चलो। हाँ हाँ <clears throat> ये देखा था ना हमने शुरुआत में एक बार। तो <clears throat> इसमें क्या होता है ना, अभी ये देखो, ये डेस्टिनेशन है, ओके। तो हम डिलीवरी ड्यूटी पे, delivery at ex work agreed place ex works, okay. Ex works, ये इसको थोड़ा डिटेल और पढ़ो। एक्स वर्क्स मतलब क्या, एग्रीड प्लेस है, जो भी एग्रीड प्लेस होगा ये। <clears throat> Okay, हम है ना डीओपी लेते हैं, डीडीपी, हाँ डीडीपी, डिलीवरी ड्यूटी पेड, तो ये हमारा होता है यूजुअली, ओके। तो हमारे डेस्टिनेशन तक लाके देते वो, ओके। तो ये हम जब खरीदते हैं, लेकिन ऐसे नहीं होता। जब एक कंपनी कुछ खरीदते हैं दूसरे से, तो जो देने वाली कंपनी है उसका क्या होता है, वो बोलती है कि हम ये झंझट में नहीं पड़ेंगे। अगर बॉयलर ले रहे हो तो, या बॉयलर ही समझ लो, बॉयलर ले रहे हो तो वो कंपनी क्या बोलती है, देखो हम बॉयलर बना के हमारे यहाँ पे बाहर रखेंगे, लेके जाओ यहाँ से आगे, okay, that becomes your ex work. तो उसमें क्या होता है, सारा ये ऊपर दिख रहा होगा, ये सारा खर्चा हमें करना पड़ता है, ओके। तो इसमें दो चीजें होती हैं, एक एक्स वर्क में ऐसे होता है कि we have to arrange also, वो तो सप्लाई चेन का पार्ट हो गया। कुछ बार ऐसे होता है कि वेंडर बोलता है मैं आपको अरेंज करके दूंगा, ओके, मेरे पास है वेंडर फ्रेट वाला, तो वो मैं आपको कांटेक्ट करवा के देता हूँ, आप उसको फिक्स करो, उसको पैसा दो और लेके जाओ। <clears throat> अब पूछो और।
सब समझ में आ गया? नहीं मतलब समझने में मुश्किल नहीं है, मतलब समझ में आया तो आया, अच्छी बात है, क्योंकि बताते वक्त भी मैंने बहुत उसको इलेबरेट करके बताया ऑलरेडी। नहीं आया तो बोलो। अभी <clears throat> इसमें क्या है, ये देखो, ये फ्लो चार्ट वैसे ही है, क्रिएट परचेज रिक्विजिशन, ये अप्रूवल वगैरह ये वैसे ही है पुराना वाला। फिर ये कॉन्ट्रैक्ट, RFQ, PO बनाया, अप्रूवल हो गया, GR हुआ, इसमें तो वो दिखाया भी नहीं है। ओके, ये डिलीवरी कॉस्ट इनवॉइस ये वाला है, MIRO। Okay, हाँ <clears throat> इसमें और एक चीज़ होता है, इसमें ऐसे क्यों नहीं दिखाया, उसका रीज़न ये है कि कुछ जगहों पर क्या होता है, हमारा एक CHA होता है। ओके, 610005 custom clearing agent. Okay, ये क्या बोलता है, मैं 100 रुपये लूंगा। ये क्या करता है, हम क्या करते हैं कि ये जो बंदा है ये बोलता है कि सर don't worry, material आएगा, मैं पेपर वर्क करूंगा, मैं आपका मटेरियल छुड़ाऊंगा, मतलब कस्टम से छुड़ा के आपको दे दूंगा, आप मुझे ना, आप मटेरियल लेके जाओ फैक्ट्री में, उसके बाद मुझे पेमेंट करो कस्टम्स का। <clears throat> Okay, तो इसमें क्या होता है, ये 1000 रुपये जो वेंडर को दे रहे हैं ना, हम दिखाते तो वेंडर को ही है, लेकिन एक्चुअल पेमेंट इसको करते हैं। ओके, क्योंकि ये ऑन बिहाफ ऑफ अस ये पहले 1000 रुपये पे कर देता है और ये बाद में पैसा लेता है हमसे, समझे? तो ठीक है, ठीक है। अभी क्या होता है, पोर्ट पे मटेरियल आया, उसको छुड़ाने के लिए क्या करना है, कस्टम पेमेंट करना है, वो कितना है, 1000 रुपये। ओके <clears throat> तो अभी मैंने, मेरे एक बंदा है मेरे यहाँ पे, उससे टाइप किया है कि भाई देख, तू जाएगा, मटेरियल का पेपर क्लियर करेगा, पैसा भरेगा और वहां से मटेरियल रिलीज कर लेगा, और जो कस्टम का 1000 रुपये है वो तू भरेगा और मैं तुझे बाद में दूंगा। ओके, एक तो ऐसे होता है, नहीं तो मैं उसको पहले ही पैसे दे के रखता हूँ। हाँ, यस संकेत।
नहीं नहीं, third party is a very different term, third party is a very different term. तो थर्ड पार्टी मत कहो इसको, इसको सिर्फ ये कहो कि मैंने एक बंदे को हायर किया है पेमेंट्स करने के लिए बस। हाँ, as a part of service. तो बहुत बार ऐसे होता है कि मैं उसको पहले ही पेमेंट कर देता हूँ 1000 रुपए का। <clears throat> ये क्यों होता है? तो मुझे तो मालूम है मेरा मटेरियल आने वाला है, अभी जब मटेरियल आएगा तब मैं मायरो पोस्ट करूंगा, तब मैं पेमेंट रिलीज करूंगा, तो उसमें भी डिले हो सकता है, मेरे लोग बिजी हैं क्या है, तो मैं उसको बोलता हूँ भाई तू छुड़ा के लेके आ मटेरियल, मैं बाद में पैसे दूंगा तुझे। या मैं उसको 10,000 दे के रखूंगा कस्टम्स के, नहीं तो 2-3 हजार की, बाबा जैसे ही मटेरियल आ रहा है मेरा तू लेके आ, पैसा खत्म हुआ बता मैं दूंगा तुझे, this way. Okay, तो उसके इनवॉइसेस जो है ना, ये वाले इनवॉइसेस, ये यहाँ पे नहीं पोस्ट करते हम, ये हम आफ्टर GRN post करते हैं। ओके, ऐसे तो it's a process. Okay, अभी ये जो मेरा एक कस्टमर था, इनका प्रोसेस ये था कि ये पीओ मतलब मटेरियल आने के बाद पैसे नहीं देते थे, GRN material खुद के पास आएगा, GRN करेंगे, उसके बाद में जिसने पैसा दिया था कस्टम का, उसको बोलते CHA, custom clearing agent. Custom clearing agent का मेन काम है डॉक्यूमेंटेशन का, लेकिन ये भी करते लोग as a part of service. तो उसको फिर बाद में GRN होने के बाद में उसको पहला पेमेंट रिलीज करते थे 1000 रुपए का, what ever 1000। Okay, <clears throat> अब बोलो। <clears throat> बताओ कोई डाउट? संकेत, रोहित? ओके ठीक है। तो what we will do tomorrow, कल हम पीओ बनाएंगे, जीआर करेंगे, इनवॉइस करेंगे, ये सब कल करेंगे अपन। ओके, तो यूजुअली मैं पहले से ही सब रेडी करके रखता हूँ, लेकिन मैं वैसा नहीं करूँगा। The reason is कि मैं अगर रेडी करके रखूँगा सारा एक साइकिल में, पहले सिस्टम में ये सिस्टम होते इतने अच्छे नहीं होते, तो <clears throat> बहुत बार सिस्टम सारे ट्रांजेक्शन एग्जीक्यूट नहीं कर पाते। तो what we will do is for your better understanding, हम साथ में बैठ के मटेरियल ढूंढेंगे। Why? Because when you will practice, तो वो नहीं चाहिए कि अगर मटेरियल मैंने दिया है तो ही, नहीं तो खुद ढूंढ ही नहीं पा रहे हो। ओके, इसलिए हम कल मटेरियल ढूंढेंगे, कौन सा लेना है, वेंडर, उसकी 3-4 चीजें ऐसे ही करते करते हम पूरा साइकिल कर लेंगे कल परसों।
ओके, कल तो प्लान नहीं है मेरा। ओके, लेकिन अगर हो जाता है तो मैं बता देता हूँ दोपहर में। परसों का प्लान है, मतलब कल चलेगा? ठीक, करेंगे। ठीक है, चलो कल करते हैं अपन क्लास। ओके, कल करते हैं अपन क्लास। <clears throat> तो बेसिकली अभी what you have to do is material बनाया होगा, you must have done material type भी बनाया होगा। Now you have to do the material type, valuation category reference and valuation class, this assignment. Okay, so do it at least once so that you will get a better understanding next time. हाँ बताओ। <clears throat> क्या बना है? F, हाँ यही वाला। नहीं ये देखो, ये ROH ऐसे कभी नहीं बनेगा। ROH is a material type. Valuation class you should not create. Valuation class है भी नहीं वो। You have not saved, save नहीं किया नहीं। See basically understand these things कि वैल्यूएशन क्लास कभी ROH नाम से नहीं बन सकता। ROH is a wider category, it's a material type. तो आपका जो वैल्यूएशन क्लास बनेगा वो उसके अंदर का बनेगा। तो <clears throat> like I have given you example, what is valuation class? Steel. अभी ZROH के सामने स्टील लिखोगे तो ये तो गलत हो गया ना। तो it should be number, just for the sake कि अपने पास नंबर्स है नहीं अभी, होप सो अच्छे डिजिट्स, इसलिए मैंने सामने इस डाल दिया था। ओके, बट ROH अगर लिखना है it will be a material type. Okay, किया गया are, okay okay, हाँ that is good, that is good. मतलब वो यहाँ पे नहीं मिलेगा, वो मिलेगा मुझे मटेरियल टाइप में दिख जाएगा यहाँ पे। हाँ वो मटेरियल टाइप है। <clears throat> डिस्प्ले में ओके, हाँ I got it, I got it now. FROH, हाँ हाँ, this is correct, absolutely correct. Okay, this is your material type. Now you told me in the beginning कि valuation class बनाए, so you have not created the valuation class, you created the material type. Okay, yeah, okay. <clears throat> अभी बोलो, ठीक है।
तो कल भी करते हैं अपन, कल ये साइकिल करेंगे पूरा इंपोर्ट का।